dulcolax suppository के बारे में आज हम जानेंगे। वैसे बच्चे जिनको constipation की समस्या होती है और वो तीन तीन चार चार दिन तक स्टूल पास नहीं करते हैं, पॉटी नहीं करता है बच्चा, तो उस कंडीशन में इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसको किस रूट से लगाया जाता है, कैसे लगाया जाता है, इसका मार्केट प्राइस क्या है, इसके साइड इफ़ेक्ट क्या हो सकता है, इन सारी बातों को जानेंगे इस वीडियो में। तो चलिए बारी बारी से इन सारी बातों को जान लेते हैं। सबसे पहले अगर हम इसके कंडीशन की बात करें तो वैसे बच्चे जो स्टूल पास नहीं करते हैं, जिनको constipation की समस्या है और वो तीन तीन दिन, चार दिन, पाँच दिन या एक सप्ताह के बाद में जो है स्टूल पास करते हैं, इतने बीच बीच का जो गैप रहता है तो उसमें constipation होता है। constipation के कारण बच्चा जो है स्टूल पास नहीं कर पाता है। या कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो स्टूल उनको आता तो है मगर वो रोक लेते हैं। बच्चे जो है, बच्चा जो है स्टूल पास नहीं करता है, स्टूल पास नहीं करेगा, जिसके कारण जो है वो स्टूल जो है वो हार्ड हो जाता है। हार्ड होने के कारण जब बच्चा स्टूल पास करेगा तो उसको पेन होता है और उस पेन से बचने के लिए बच्चा स्टूल पास नहीं करता है, उसको रोक के रखता है, जिसके कारण स्टूल और हार्ड होते जाता है और वो तीन दिन चार दिन तक स्टूल पास नहीं करता है। तीन दिन चार दिन के बाद जब वो स्टूल पास करेगा उस समय बहुत पेन होता है। कभी-कभी क्या होता है कि लैट्रिन के रास्ते से ब्लड भी आने लगता है और काफ़ी हार्ड उसका लैट्रिन हो जाता है। तो इस कंडीशन में इस टिकिया का इस्तेमाल करना है और ये सॉलिड फॉर्म में होता है, जैसे कि गन का बुलेट होता है उस आकार में यह dulcolax suppository जो है ये होता है। और इसके अगर हम काम की बात करें, यह कैसे काम करता है और इसको कैसे लगाना है, तो यहाँ से देख सकते हैं इसको ओपन यहाँ से करना है और ओपन करने के बाद यह एक बुलेट जैसे गन का बुलेट होता है उस तरीके से लगेगा। ये मोम के तरह होता है और उसको निकाल लेना है। और इसको लगाने से पहले बच्चे के लैट्रिन के रास्ते में या तो थोड़ा सा वैसलीन या कोई ऑयल का इस्तेमाल कर लें, या फिर इसके टिप पे जिसको अंदर जहाँ से अंदर डालेंगे वहाँ पे थोड़ा सा ऑयल ले लें या वैसलीन पेट्रो पेट्रोलियम जेली जो है उसको लगा करके और उंगली के टिप से पकड़ के जो है उसको बच्चे के एनस के रास्ते यानी लैट्रिन के रास्ते में इसको इंसर्ट कर देना है। और इंसर्ट करने के बाद ये जनरली बाहर नहीं आता है, एक बार अंदर चला जाएगा फिर ये बाहर नहीं आता है। फिर भी थोड़ा देर उसको दबा के रखना है, होल्ड करके रखना है उसको एनस के या जो है लैट्रिन के रास्ते पे उंगली से दबा के रखना है, ये अंदर चला जाएगा। अंदर जाने के बाद और ये जो है बॉडी टेम्परेचर पे जैसे ही जाएगा ये पिघलने लगता है। पिघलने के बाद वहाँ लैट्रिन के रास्ते को सॉफ्ट कर देता है और ये जो मल होता है, जो पॉटी होता है, जो हार्ड पॉटी होता है उसको यह जो है सॉफ्ट कर देता है। सॉफ्ट होने के बाद जो है फ्रिक्वेंटली जो है स्टूल पास होने लगता है बच्चे को और वो इसको डालने के 10-15 मिनट में जो है बच्चा पॉटी जो है पास कर देता है।
और इससे constipation भी ख़त्म हो, जैसे डालेंगे इसको तो ये constipation को तोड़ता है, constipation को तोड़ेगा तो फिर बच्चा जो है स्टूल इजीली पास कर देता है। अगर हम इसके मार्केट प्राइस की बात करें तो यह दस, बारह, पंद्रह रुपए के मार्केट प्राइस पे अलग अलग जगहों पर इसका रेट अलग अलग थोड़ा सा वैरी कर सकता है, लेकिन दस बारह रुपए में ये इजीली जो है मार्केट में मिल जाता है। और इस पर एक ध्यान रखना है, ये एडल्ट के लिए भी होता है और बच्चे के लिए भी, चिल्ड्रन के लिए भी होता है। तो जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं, जो अगर बच्चे को लगाना है तो बच्चा वाला लेंगे, जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है फॉर चिल्ड्रन, तो ये बच्चा वाला है तो बच्चे के लिए बच्चा वाला ही लेना है, एडल्ट वाला नहीं लेना है। अगर हम इसके साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो जनरली इसके साइड इफ़ेक्ट देखने को नहीं मिलता है, लेकिन फिर भी कभी-कभी क्या होता है कि इसको लगाने के बाद पेट में दर्द का होना या उल्टे जैसा मन होना, ये कुछ समस्याएं जो है देखने को मिल सकती है। या इसको सही तरीके से अगर नहीं लगा रहे हैं और उसमें जो है एनस के रास्ते में कहीं पर अगर खरोंच आ जाता है, चोट लग जाता है, तो एनल ब्लीडिंग भी देखने को मिल सकता है। इसको लगाने से पहले ग्लव्स का इस्तेमाल करना है, अपने हाथ में जो है ग्लव्स लगा लें ताकि बच्चे को इन्फेक्शन से बचाया जा सके, बच्चे को इन्फेक्शन ना हो उसके लिए ग्लव्स लगा लें। और अगर ग्लव्स नहीं है तो अच्छे तरीके से हैंड वॉश कर लें।